रेशम का किट बना चर्चा। पलसूद में सीताराम पटेल के घर एक रेशमी किट के अंडे को कुछ दिन पूर्व उनका बेटा बेर के पेड़ से निकालकर घर ले आया था। आज सुबह उसमें से एक बड़ी तितली निकली, जो बहुत ही खूबसूरत और आकर्षक है, जो देखने वालों का मन मोह रही है। पटेल के अनुसार इसे शुभ माना जाता है। उनके घर भी इसे देखने के लिए लोग लगातार आ रहे हैं। ये एक प्रकार का जंगली रेशम कीट है जो वनों में साल, अर्जुन और बेर की पत्तियों को खाता है। इसे जंगलों से आदिवासी एकत्र करते हैं, जो इनसे निकलने वाले रेशम को शुभ मानते हैं। रेशम को पगड़ी में लगाते हैं, जो मुखिया या पटेल पहनते हैं। जिस अंडे से रेशम किट या ये तितली बाहर निकलती है, उसे कोया या कोसा कहा जाता है। ये रेशम के किट उसी कोया से बाद में तितली बनकर बाहर निकलता है, जिसे देखकर आज पलसूद का पटेल परिवार और आसपास के लोग भी आश्चर्यचकित हैं।
ये कोसा बोलते हैं इसको, ये बोर के झाड़ के ऊपर लगता है। तो ये पंद्रह बीस रोज पहले हमारा छोटा वाला लड़का बाहर गया था वो जंग खेत में तो वहाँ से लेके आया था। तो ये हमने ला के घर में टांग दिया। तो अभी पंद्रह, अभी सुबह सुबह देखे हम तो ये इसमें से बाहर निकला था। तो इसको ये मतलब जीवित है ये। तो अभी इसको देखा तो हमने हम चकित होगा अभी तक हमने देखा नहीं ऐसा। तो पहली बार देखा तो इसको बुला, हम दूसरे लोगों को भी दिखाया था। अभी उसको बहुत सारे लोग देखने लिए सुबह से पंद्रह बीस लोग आ गए देखने के लिए।
क्या मान्यता है?
ये हमारे आदिवासी समाज में बहुत को शुभ मानते हैं इसको और इसका रेशम का धागा बनता है और उसकी पगड़ी बनती है। और हमारे पूर्वज इसकी पगड़ी बांधते आए हैं, कोसा की पगड़ी बोलते हैं उसको।